आज हम बनाएंगे पनीर की सबजी वो भी बीना काजू और बीना किसी क्रेम के तो मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है दो छोटे चाइच के प्याज टमाटर पांचो लसुन की कली एक हरी मिर्च और कुछ खड़े मसाले लिये है पैन में एक चमस तेल डालेंगे उसमें प्याज ट दालकर फ़र सब भूल लेंगे जो खड़े मसाले थे हैं उसको भी उसमें डालकर अच्छे से मिलाएंगे प्वड़ा सा नमक डालेंगे ताकि सबजे जो कल जाएं अब पनीर को कट करेंगे आप पनीर अपने अउनसार कट कर सकते हैं किसी भी साइज में हम स्क्राइच हमने स्क्राइच में पनीर को कट किया है अब सब्सक्राइच में आधा का टोड़ी पान ही डालेंगे तक भी सॉप्ट हो जाए अब पनीर में कुछ सुख्य मसाले डालेंगे हल्दी नमक एक पीज कस्मीरी लाल मीर्च कसूरी मेथी डालकर इसको प्रॉस कर लेंगे सब्सक्राइच हमारी सॉप्ट हो गई है इसको मिक्सर हों डालकर एक पाइन पेश्ट तयार कर लेंगे यह देखिए प्याज टमाटर के अलावा पनीर्च स्लाइस डाल लेंगे इसमें हम इससे पर यह सब्सक्राइच बहुत ज्यादा क्रीमी लगेगी लगेगा यह नहीं कुछ में खाजू नहीं है या कोई भी मलाई नहीं है उसी पेल में एक चमच घी डालेंगे और जो पनीर को टॉस की थे ना उसको डालकर हलका सब फ्राइच कर लेंगे ज्यादा फ्राइच नहीं करेंगे नदीर क्यों हो जाएगा अब जो प्याज ट्रमाटर का पेस्ट तयार के थे ना उसको डालेंगे इसमें यह देख लिख लिख ट्रमाटर वाला पेस्ट डालेंगे देख की तना अच्छा लग रहा है लगी नीदा आप इसमें टाज नहीं है जार में थोड़ा सा पानी मिला के डालेंगे इसमें थल्का सा गरब मसाला आप चाहें तो कोई भी पनीर का मसाला डाल सकते हैं हम नहीं डाले हैं तो अधन सर नमक डालेंगे और आप देख लिजिए कि आपको कैसी कंसिस्टेंसी चाहिए उसके अपको रख सकते हैं गाढ़ा पतला कर सकते हैं यह देखिए सूपर डेलिशियस पनीर की सबजी बन गई है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल पर अगर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू